हे गाइस आज की वीडियो में हम कवर करेंगे लुक बैक इन एंगर जिसे लिखा है John Osborne ने। तो जो John Osborne है, ये एक ब्रिटिश ऑथर है। इनका ये जो प्ले है लुक बैक इन एंगर बहुत ही फ़ेमस हुआ था एक टर्म के साथ kitchen sink drama. Kitchen sink drama एक ऐसा प्ले था जो कि लोगों के इंडिविजुअल लोगों के, उनकी डोमेस्टिक लाइफ के बारे में दिखाता है। और दूसरी चीज़ इसके साथ ही एक नई टर्म स्टार्ट हो गई थी, बहुत ही फ़ेमस हुई थी, जिसका नाम, जिस टर्म को नाम दिया गया था यंग एंग्री मैन। और अगर आपने ध्यान दिया होगा तो हमारे बॉलीवुड में अमिताभ बच्चन को भी यंग एंग्री मैन बोला जाता है। अब ये जो नॉवल है, ये सबसे पहली बात तो ये दिखा रही है एक ऐसा पर्सन जिसका नाम है जिमी। जिमी पोर्टर है एक आदमी जिसके लाइफ के बारे में दिखाती है कि कैसे जो उसके फादर थे उनकी डेथ हो गई थी सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे, और अब उसे लगता है कि जो उसकी लाइफ है, मिडिल क्लास जो लोग हैं, जो वर्किंग क्लास पीपल हैं, उनकी लाइफ बहुत ज़्यादा हार्ड होती है और जो अमीर होते हैं ये उनसे बहुत ही ज़्यादा नफरत करता है एक तरीके से और उन पर हमेशा गुस्सा ही रहता है। तो ये जो प्ले है ये लिखा गया था 1955। ये प्ले तीन एक्ट्स में डिवाइड है और तो स्टार्ट करते हैं। तो जो सेटिंग रखी गई है वो रखी गई है एक ऐसे रूम में, एक ऐसे अपार्टमेंट में जो कि एक विक्टोरियन वर्किंग क्लास हाउस के ऊपर का एक कमरा है, वहाँ पे रखी गई है। अब इसमें पता चल जाता है हमें कि ये जो वर्किंग क्लास की बात करी गई है, एक ऐसा स्पेस है जो वर्किंग क्लास है, मतलब कि अमीर भी नहीं है और गरीब भी नहीं है, एक ऐसी जगह पर रखी गई है। इसमें एक कैरेक्टर है, उसका नाम है जिमी पॉटर। इसका एक फ्रेंड है जिसका नाम है क्लिफ लेविस। अब जो जिमी पॉटर है उसकी एक वाइफ है जिसका नाम है एलिसन, जो कि एक अमीर है और फिर भी उसने उसे शादी करी है। जो जिमी है वो एक मिडिल क्लास से है, वर्किंग क्लास से है, इंटेलिजेंट है, लेकिन फिर भी उसे अब तक जॉब नहीं मिली है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा एंग्री रहता है, फ्रस्ट्रेटेड रहता है। और लुक बैक का मतलब ये है कि जब भी वो कभी पास्ट के बारे में सोचता है तो उसे हमेशा ही देख के इन सब चीज़ों को गुस्सा आता है। अब इसमें एक और कैरेक्टर है जिसका नाम है हेलेना। तो जो हेलेना है वो एलिसन की फ्रेंड है। और स्टार्ट करते हैं। तो जो फर्स्ट एक्ट स्टार्ट होता है उसमें देखने को मिलता है कि जो जिम्मी और क्लिफ हैं वो दोनों ही स्टेज पर बैठे हैं और क्योंकि ये प्ले था तो स्टेज पे परफॉर्म करने के लिए बनाया गया था। वो दोनों ही वहाँ पर बैठे हैं, वो दोनों अच्छे फ्रेंड हैं और वो दोनों न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं। और जो उनकी वाइफ है, जो जिम्मी की वाइफ है एलिसन, वो कपड़े प्रेस कर रही है, जो आयरन बोर्ड होता है प्रेस करने वाला वहाँ पर। अब वो वो वहाँ पर कपड़े प्रेस कर रही है और संडे है, वो दोनों न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं। लेकिन ये जो जिमी और क्लिफ है वो कुछ बातें करते हैं और, और उसी के बीच में उसे जो जिमी है वो एलिसन की इंसल्ट करने लग जाता है, क्योंकि वो एक अमीर फैमिली से थी और इसे हमेशा इन इन सभी चीज़ों पर गुस्सा आता है। अब जो फर्स्ट एक्ट है ये सबसे पहले ये चीज़ दिखाता है कि जो जिमी है उसका जो एंग्री होने का रीज़न है वो अपर क्लास के लिए है और इसीलिए वो उसकी वाइफ से भी हमेशा लड़ता रहता है।
के इमोशंस को समझने के लिए सफरिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि अमीर लोगों ने तो कभी सफ़र ही नहीं किया होगा। इसीलिए जो गरीब है, जो मिडिल क्लास, वर्किंग क्लास है, वही उन सब चीज़ों को समझ सकते हैं। और वो हमेशा ही एलिसन के साथ लड़ता रहता है, उस पर गुस्सा करता है, वो इसलिए क्योंकि वो एक अपर क्लास से बिलोंग करती है। अब यहाँ पर यहाँ पर बताया गया है कि ये जो जिमी है, इसको कुछ नॉस्टैल्जिया है, कुछ पुरानी यादें हैं पास्ट एज की, जब ब्रिटेन में इसने देखा था कुछ इसके फादर की यहाँ पर डेथ हुई थी। और इन सब चीज़ों को लेके ये क्या करता है, ये एलिसन की इंसर्ट करने लग जाता है, उसकी फैमिली की इंसर्ट करता है और कंप्लेन करता है, ये बोलता है कि जो वुमेन है वो हर एक इंसान को बर्बाद कर देती है, हर एक मैन को बर्बाद कर देती है। अब जो उसका फ्रेंड है क्लिफ लेविस, तो क्लिफ है वो उसे समझाता है, उसे चीयर अप करता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है और उसका मूड ठीक करता है। और इसी इसी में इन दोनों की जो बातें हो रही होती हैं वो गिर जाते हैं, जो उसका आयरन बोर्ड होता है जहाँ पे वो कपड़े प्रेस कर रही होती है उस पर, और उससे क्या होता है, जो एलिसन है उसका हाथ जल जाता है, उसकी जो आर्म है वो जल जाती है। अब जो जिमी है वो माफ़ी मांग कर वहाँ से चला जाता है, लेकिन जो क्लिफ है जो कि उसका दोस्त है वो क्या करता है, एलिसन के जो बर्न हुआ है, उसका हाथ जो जला है, उसको ट्रीट करने में उसकी मदद करता है। और यहाँ पर वो बताती है उसे कि वो प्रेग्नेंट है, और लेकिन यहाँ पर ये भी बताती है वो जिमी को ये चीज़ें नहीं बता रही है, बल्कि उसने सबसे पहले ये चीज़ क्लिफ को बताई है। तो यहाँ पर वो उसका रीज़न देती है कि जो जिमी है शायद वो और भी ज़्यादा गुस्सा हो जाए, उसे वो एंग्री हो जाए उसके ऊपर कि उसने उसे ट्रैप कर लिया है, उसे जाल में फंसा लिया है। लेकिन जो क्लिफ है वो उसे बताता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है और वो उसे कंफर्ट देता है और उसे बोलता है कि जो जिमी है उसे सच में पसंद करता है। अब इतना ही होता है, लेकिन अब यहाँ पर देखने को मिलता है जो क्लिफ है वो उसे किस कर, करने लग जाता है, और जब वो उसे किस करता है तभी जो उसका हस्बैंड है जिमी वहाँ पर आ जाता है। हालांकि वो इस चीज़ को देख के शौक नहीं होता क्योंकि जो उसकी सेटिंग रखी गई है वो रखी गई है नॉन ट्रेडिशनल सेटअप में, जहाँ पर लोगों को इन सब चीज़ों से फ़र्क ही नहीं पड़ता। लेकिन जो ऑडियंस इस चीज़ को देख रही थी, क्योंकि एक प्ले है, तो ऑडियंस इस चीज़ को बहुत ज़्यादा देखकर हैरान हो जाती है कि ऐसा कैसे हो सकता है कि जो उसका हस्बैंड है उसके सामने ही कोई और उसकी वाइफ को किस कर रहा है। अब इतना ही होता है। अब जो क्लिफ है वो क्या करता है, वो बाहर जाता है सिगरेट लाने के लिए, और जो एलिसन और जिमी है वो अपना गेम खेलने लग जाते हैं बियर एंड स्क्वेरल का, मतलब कि भालू और गिलहरी का वो गेम खेल नहीं होती हैं। अब जो क्लिफ है वो सिगरेट लेकर जब वापस आता है तो वो बताता है उस लड़की को, एलिसन को, कि हेलेना का कॉल आया था, जो कि एक अपर क्लास उसकी फ्रेंड है, वो फ़ोन पर है। अब यहाँ पर जिमी का रैंडम से ही मूड ख़राब हो जाता है, वो फिर से एंग्री मैन बन जाता है। और जब एलिसन आके उसे बताती है कि जो हेलेना उसके साथ रहना चाहती है कुछ दिन तक, तो उसे और गुस्सा आता है, क्योंकि वो तो सभी अपर क्लास लोगों से नफरत करता है, उन पर एंग्री ही रहता है। अब जो जिमी है, वो एलिसन को बोलता है कि वो ट्रू सफरिंग को कभी नहीं समझ पाएगी कि और ये सिर्फ़ तब होगा जब इसका कोई बच्चा हो और वो मर जाए। यहाँ पर फ़र्स्ट एक्ट खत्म होता है, सेकंड एक्ट स्टार्ट होता है। हेलेना और एलिसन दोनों ही बैठकर अपने घर में बैठकर कुछ बातें कर रही हैं आपस में और जो जिमी है वो अपना ट्रम्प बजा रहा है। अब जो एलिसन है वो हेलेना को अपनी बत, कहानी बताती है कि जब शादी के फ़र्स्ट मंथ था तो इन दोनों की हालत कैसी थी। ये इसके एक फ्रेंड है जो कि जिमी का एक फ्रेंड है ह्यूग टेनर उसके घर पे रहा करते थे जो कि और फिर ये कभी कभी एलिसन की अपर क्लास जो लोग हैं उनके पार्टीज़ में भी जाया करते थे। अब यहाँ पर जो हेलेना है वो उसे पूछती है कि अगर इतनी ही प्रॉब्लम्स उन्हें थी तो उन्होंने शादी क्यों करी? तो जो एलिसन है उसे बताती है कि उसके फादर एंड मदर इस चीज़ के लिए राज़ी नहीं थे और इसीलिए जो ये जिमी है उसे लगा कि उसे शादी करनी है चाहे कुछ भी हो जाए, क्योंकि जो अपर क्लास लोग हैं उसको मना कर रहे थे। अब यहाँ पर आगे होता है कि जो जिमी और क्लिफ है वो दोनों खाना खाने के लिए अंदर आते हैं और जब वो सुनता है कि जो जिमी है वो सुनता है कि जो हेलेना है वो एलिसन को चर्च ले जाना चाहती है और उसे कहीं ना कहीं लगता है कि जो हेलेना है वो एलिसन को उसे दूर कर रही है और इसीलिए अब वो फिर से गुस्सा हो जाता है और एलिसन की माँ की इंसल्ट करने लग जाता है। हेलेना उसे दोबारा से समझाती है कि उसका ऐसा कोई रीज़न है नहीं। अब यहाँ पर वो क्या करता है, यहाँ पर वो अपने फादर की कहानी सुनाने लग जाता है जो जिमी है कि उसने देखा है उसके फादर को मरते हुए, उसके जो वुंड्स थे उसके फादर के वो कैसे हो गए थे। सिविल वॉर, जब स्पेनिश सिविल वॉर चल रहा था दस सालों के लिए, तब उसने अपने फादर को खो दिया और ये सारी चीज़ें ये जो अपर क्लास के लोग हैं कभी समझ ही नहीं पाएँगे। अब बात आती है कि आगे क्या होता है, जो अब जो इसको एक फ़ोन आता है जो जिमी है, उसे पता चलता है जो ह्यूग जो जिसके साथ ही स्टार्टिंग के मंथ्स में रहा करता था, उसकी जो मॉम है वो बहुत ज़्यादा बीमार है। अब जो जिमी है वो चाहता है कि एलिसन उसके साथ उसकी माँ को देखने के लिए डॉक्टर चले, ना कि वो चर्च जाए, लेकिन वो चर्च चली जाती है और जो जिमी है वो फिर से अकेला रह जाता है स्टेज पर और वो फिर से गुस्सा हो जाता है, एक यंग एंग्री मैन बन जाता है। अब जो हेलेना है वो उसके फादर को, जो एलिसन है उसके फादर जिनका नाम है कर्नल रेड फ्रिन, उनको कॉल कर देती है कि उनकी जो बेटी की हालात है यहाँ पर कैसे ख़राब है और वो यहाँ आकर अपनी बेटी को ले जाए। अब अगले सीन में होता है कि जो उसके फादर है वो वहाँ पर आ गए हैं और जो एलिसन वो अपने सामान को पैक कर रही है और वो अपने, अपना सारा सामान पैक करके अपना एक लेटर जो है वो क्लिफ को दे देती है कि इस लेटर को जिमी को दे दें और वहाँ से चली जाती है। अब जो जिमी है उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है हेलेना के ऊपर, क्योंकि वो सोचता है कि हेलेना ने ही एलिसन और जिम एलिसन और जिमी को अलग करवाया है और इसीलिए वो जो लेटर होता है वो हेलेना को दे देता है और वहाँ से चला जाता है।
अब जब वो दोबारा से घर में आता है जिमी तो वो देखता है कि एलिसन वहाँ से उसे छोड़कर चली गई है और अब ये फिर से गुस्सा करने लग जाता है, उसके ऊपर उसकी इंसल्ट करने लग जाता है। और वो साथ ही हेलेना को भी, हेलेना की भी इंसल्ट करने लग जाता है कि उसने उसकी लाइफ को बर्बाद कर दिया है, वो यहाँ पर जो भी करने आई थी। अब यहाँ पर जो हेलेना है वो उसे थप्पड़ मार देती है, कस के धर देती है और उसके बाद वो चुप हो जाता है। अब यहाँ पर जो जो ऑडियंस है उनके लिए एक बहुत ही कमाल की चीज़ ये होती है कि जो हेलेना है वो उसे पैशन पैशन से बिल्कुल किस करने लग जाती है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि जो इसने एलिसन और जिमी को अलग करवाया है तो शायद ये इसे पसंद करती है। अब जो नेक्स्ट एक्ट है वो बिल्कुल फ़र्स्ट एक्ट के तरीके से आता है, जहाँ पर हेलेना अब कपड़े प्रेस कर रही है, आयरन कर रही है और जो जिमी और क्लिफ हैं वो दोनों ही मज़ाक कर रहे हैं, न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, आर्टिकल पढ़ रहे हैं। और जो क्लिफ है उसकी शर्ट गंदी हो जाती है तो वो उसे क्लीन करने के लिए बाहर जाती है और फिर थोड़ी देर बाद वो अंदर आती है। अब जो हेलेना है वो दोबारा से अंदर आती है शर्ट को लेके जो कि अब सूख गई होती है। अब वो उसे बताती है कि वो जिमी को कितना पसंद करती है, ये है, वो है। और अब यहाँ पर क्या होता है, जो एलिसन है, डोर बज की बेल बजती है और जब वो खोलती है तो देखती है कि वो वहाँ पर एलिसन है, बहुत ही बीमार है और बहुत ही उदास है। अगले सीन में पता चलता है जो जो जिमी है वो अपना ट्रम्प फिर से बजा रहा है और जो एलिसन है वो उसे बताती है हेलेना को कि वो हेलेना पर गुस्सा नहीं है और ना ही अब वो उन दोनों के कपल को तोड़ना चाहती है। लेकिन अब जो हेलेना है वो कहीं ना कहीं गिल्टी फील करने लग जाती है कि इसने ही उन दोनों के रिलेशंस को तोड़ा है, रिलेशनशिप को तोड़वाया है। फिर वो जाके उसे बता देती है जिमी को कि वो सारा उसी ने किया था और फिर वो वहाँ से चली जाती है। अब जो हेलेना है वो अपोलोजाइज करती है जिमी से कि उसने उसे छोड़ दिया है या फिर जो भी चीज़ें हुई थी उन दोनों के बीच में, और वो बैठ के रोने लग जाती है और वो बताती है कि उसने अपने बच्चे को खो दिया है, जैसा कि जिमी खुद चाहता था कि जब वो अपने बच्चे को खो देगी तभी उसे कोई चीज़ समझ में आएगी, उसको सफरिंग समझ में आएगी। और ये सब चीज़ें वो देखकर जो जिमी है वो भी नीचे बैठ जाता है और फिर वो दो, दोनों ही थोड़ी देर बाद पता चलता है कि दोनों फिर से अपना जो उनका गेम था बियर और स्क्वेरल का, वो दोनों खेलते खेलने लग जाते हैं ताकि वो अपने ह्यूमन इमोशंस को छुपा सकें, जैसे कि poor squirrel poor poor bear. और यहाँ पे एक चीज़ ख़त्म हो जाती है। आई रियली होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी and if you like the video then make sure that you hit the like button and do subscribe my channel. Thank you.